हेलो स्टूडेंट्स, ये आपके लिए सेकंड पार्ट आ गया है applied physics का। ये 11 क्वेश्चन जो दिए गए हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिजिक्स applied physics के एग्जाम, polytechnic exam के लिए। इसमें जो क्रमशः क्वेश्चन दिए गए हैं वो टू मार्क्स और फाइव मार्क्स के लिए दिए गए हैं, जो आपकी applied physics में के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो आप लोग इस इस पेपर को सिलेक्ट कर लीजिए और इससे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिए इनको सबको तैयार कर लीजिए। इसके बाद, क्योंकि इसके पहले एक पार्ट में मैंने चार क्वेश्चन दिए थे, जिसमें एक नंबर और दो नंबर वाले क्वेश्चन जो मोस्टली थे वो आने थे, और इसमें ये सेकंड पार्ट है applied physics का, जिसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट सारे दिए गए हैं जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम से रिलेटेड। इसमें दो न्यूमेरिकल भी दिए गए हैं जो आपके सब एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। जो न्यूमेरिकल दिया गया है ये एक आदर्श ऊष्मीय इंजन का, ये कार्नोट साइकिल से दिया गया है ये न्यूमेरिकल बोर्ड एग्जाम के लिए। और ये टेन की power five N Y metre square के वायुमंडल पर बर्फ के गुटके को, ये आपका फर्स्ट थर्मोडायनेमिक्स लॉ से लग जाएगा सवाल को। इसके लिए आप लोग जो फार्मूला है वो इस फार्मूले का इस्तेमाल कर देना इसके लिए क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू से, इससे लग जाएगा सातवें नंबर का सवाल। और सिक्स नंबर का सवाल आपका कार्नोट साइकिल से लग जाएगा, ईटा बराबर one upon T T two minus one upon जो होता है T two minus T one वाला जो कॉन्सेप्ट है उससे लग जाएगा आपका ये सवाल। ठीक, तो इसको आप अच्छे से सॉल्व कर लेना। T two minus T one upon T two से सवाल लगाएंगे आप, तो आपका ईटा बराबर क्वेश्चन नंबर सिक्स को न्यूमेरिकल को ईटा बराबर one minus T one upon T two से इसको सॉल्व करेंगे तो आसानी से आ जाएगा। फिर इसकी जो कंडीशन दी है, यदि दो गुने ताप तापमान दो गुना कर दिए जाए तो उससे आप वेरिएट कर लेना, आसानी से लग जाएगा इस सवाल को। और अगर यदि नहीं बनेगा तो इसका सॉल्यूशन डाल दिएगा, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि इसका सवाल सॉल्व नहीं हो रहा तो इसका सॉल्व कर दिया गया न्यूमेरिकल। बाकी पहला क्वेश्चन जो है वो सिंपल है, फर्स्ट थर्मोडायनेमिक्स लॉ एवं इसके एक प्रकार से ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत की पुष्टि करता है। दूसरा क्वेश्चन बहुत सिंपल है, सेंटीग्रेड तथा फारेनहाइट में आपस में किस प्रकार संबंधित है। तो सब लोग जानते हैं फारेनहाइट और सेंटीग्रेड का क्या संबंध है, और इसको आसानी से सॉल्व भी कर सकते हो आप लोग। ओके स्टूडेंट्स, और इसके बाद जूल तथा कैलोरी के मध्य संबंध, तो 4.18 पता ही रहता है सब स्टूडेंट्स को कि वन कैलोरी बराबर four point one eight calorie joule होता है।
फिर से का गैस को ऊष्मा संरक्षण सिद्धांत की पुष्टि, गैसों में ऊष्मा संचारण, संचरण कैसे होता है? तो ऊष्मा संरक्षण कंजर्वेशन लॉ के कॉन्सेप्ट से सॉल्व कर देंगे तो आ जाएगा आंसर। ऊष्मा गति के द्वितीय नियम को समझाइए। ये सेकंड थर्मोडायनेमिक्स लॉ है, ये कार्नोट साइकिल का ये क्वेश्चन है थ्योरेटिकल बेस में। इसमें आपको आइसोथर्मल समतापी प्रसार और रुद्रोष्म प्रसार, फिर इसके बाद समतापी संपीड़न और रुद्रोष्म संपीड़न को एक्सप्लेन कर देना कार्नोट साइकिल बनाकर। अगर ये कार्नोट वाला सवाल समझ में नहीं आया तो आप लोग बता इसको इन्फॉर्म कर देना। इसके बाद ऊष्मीय चालकता गुणांक को परिभाषा परिभाषित कीजिए तथा इसका विमीय सूत्र, ये सिंपल है, इस आसानी से समझ में आ जाएगा। फिर कोई इसके बाद जो दो न्यूमेरिकल दिए हैं, असंजक तथा ससंजक बल, कोहेसिव फोर्स के बारे में पूछा गया है। जैसे मरकरी के एग्जाम्पल कि मरकरी का मरकरी से ग्लास गीला नहीं होता है, पानी से ग्लास गीला हो जाता है, इसी टाइप के एग्जाम्पल यहाँ से सॉल्व हो जाएगा ये। इसके बाद गेज दाब से आप क्या समझते हैं, फोर्टीन बैरोमीटर की संरचना का वर्णन करते हुए इसका उपयोग बताना है आप लोगों को। और ये सबसे फेमस क्वेश्चन टेन नंबर पे बर्नौली प्रमेय का उल्लेख कीजिए तथा इसको सिद्ध कीजिए कि इस प्रमेय व्यवहारिक रूप से उपयोग उपयोग बताइए, उपयोग बताना। और लास्ट क्वेश्चन है पृष्ठ तनाव की व्याख्या कीजिए तथा इसकी विमा तथा मात्रक लिखिए। तो ओके स्टूडेंट, इनको तैयार कीजिए, बढ़िया से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से इसको रेडी कर लीजिए। इसमें से डेफिनेट है कि तीन चार या पाँच क्वेश्चन, छः क्वेश्चन भी फंस सकते हैं और एक न्यूमेरिकल इन दो में से एक न्यूमेरिकल आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप लोग इन न्यूमेरिकल को अच्छे से स्टडी कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और आप लोग बढ़िया तरीके तैयारी करते रहिए। जो भी प्रॉब्लम हो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे इन्फॉर्म कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।